Kaiju number eight episode number one में आप सभी का स्वागत है। वीडियो के शुरू में मैं सभी से कहना चाहता हूं कि ये एपिसोड एंड तक देख लो और ये तुम्हारा इस सीजन का फेवरेट एनिमे बनने वाला है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के शुरू में हमें दिखाया जाता है कि कई सारे ड्रोन्स के मदद से जो पूरा टाउन था उसको सर्विलेंस किया जा रहा था। वो लोग किसी अबनॉर्मलिटी के तलाश में थे, लेकिन तभी हमें एक कनाल का सीन दिखाया जाता है जहां पे एक बहुत ही बड़ा सा मॉन्स्टर आता है और पूरे कनाल को एकदम डिस्ट्रॉय कर देता है। और इसी के साथ जो पूरा टाउन था उसको एक इमरजेंसी काइजू अलर्ट में डाल दिया जाता है। काइजू बेसिकली यहाँ पे यही मॉन्स्टर्स को रिप्रेजेंट किया जा रहा है और वो जो काइजू था वो टाउन में भी अटैक करना चालू कर दिया था। जितने भी नॉर्मल लोग थे वो सब अपना जान बचा के वहां से भाग रहे थे और उसी तरफ जो काइजू था वो मेन टाउन की तरफ आगे बढ़ रहा था। उसे अभी मास डिस्ट्रक्शन करना था, लेकिन तभी वहां पे काफी सारे आर्म्ड हेलीकॉप्टर आता है डिफेंस फोर्सेस से और आते ही वो लोग कंटिन्यूअसली उस काइजू के ऊपर फायर करना चालू कर देते हैं। जो नॉर्मल पब्लिक इस चीज को देख रहे थे वो लोग काफी ज्यादा रिलैक्स्ड फील कर रहे थे क्योंकि वहां पे थर्ड डिवीजन भी आ चुके थे। और तभी एक आर्म्ड हेलीकॉप्टर का गेट खुलता है और वहां पे एक लड़की एक टेरेस के ऊपर जंप करती है और उसी के साथ वहां पे और भी काफी सारे सोल्जर्स आते हैं और आते ही वो लोग कंटिन्यूअसली उस काइजू के ऊपर फायर करते हैं और तभी वो लड़की अपना एक स्पेशल वेपन निकालती है और उस काइजू के ऊपर फायर करती है और अगले ही सेकंड वो पूरा काइजू का बॉडी एकदम ब्लास्ट करता है और वो काइजू वहीं पे खत्म हो जाता है। और फिर हमें उसी लड़की को दिखाया जाता है और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पे एक लड़का अपने दूरबीन से इस पूरे काइजू के डेड बॉडी को देखता है और कहता है कि ये तो कुछ ज़्यादा ही है, लगता है हमें अभी कुछ दिनों तक ओवर टाइम ही करना होगा। और ये जो लड़का था इसका नाम था काफका और ये अपने पूरे ग्रुप के साथ आया था और इनका मेन टास्क था इस पूरे काइजू के बॉडी को शहर से हटाना और उसको ढंग के जगह पर डिस्पोज करना। और उसी तरफ हमें दिखाया जाता है जो पूरा डिफेंस फोर्सेस था उनके लिए पब्लिक एकदम रास्ते तक निकल आई थी, स्पेशली जो थर्ड डिवीजन था उनके लिए, और पब्लिक उनको काफी ज्यादा चेयर अप कर रहे थे। इवन उनके लिए मीडिया भी आ चुका था। लेकिन उसी तरफ जो काफका था वो काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड था क्योंकि उनको कोई भी भाव नहीं दे रहा है, लाइक लिटरली कोई भाव तक नहीं दे रहा था। लेकिन फिर भी वो लोग चले जाते हैं अपने काम पे। काफका बताते हैं कि कैसे उनका काम भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है लेकिन कोई भी उनको ढंग से रिस्पेक्ट नहीं दिया करता। काफका अपने बाकी के साथियों के साथ उस मॉन्स्टर के बॉडी को छोटे छोटे टुकड़ों में काटना चालू कर देता है। वो सबको गाइड भी कर रहा था, लेकिन तभी वहां पे वो लोग एक ब्लाडर को उठाने की कोशिश करते हैं और तभी वो एकदम से ब्लास्ट करता है और उस काइजू का ब्लड कोई एसिड से कम नहीं था। उस काइजू का ब्लड उस बंदे के घुटने के ऊपर गिरता है और उसका पूरा घुटना ही एकदम जलने लगता है। काफका उसको इमीडिएट फर्स्ट एड देता है और फिर उसको हॉस्पिटल भेज देता है। लेकिन फिर काफका अपने काम पे वापस लग जाता है और वो चारों तरफ देखता है और कहता है कि ये तो काफी टाइम लगने वाला है। और तभी काफका का जो सीनियर था वो कहता है कि काफका तुम्हें एक दूसरे जगह का चार्ज लेना होगा क्योंकि वहां पे बंदे कम है, और वो दूसरा जगह था इंटेस्टाइन। ये सुनते ही काफका का फट के चार हो जाता है, क्योंकि तुम्हें तो पता ही होगा इंटेस्टाइन में क्या होता है। काफका वहाँ पे जाता है और वो एकदम रोने का हालत में आ जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो भी इंटेस्टाइन काट रहा था वहाँ से गंदा बदबू और लिटरली टट्टी निकल रहा था। लेकिन अब काफका बेचारा क्या ही करता, वो अपने काम पे लगता है और जैसे ही वो इंटेस्टाइन को काटता है जो टट्टी था वो सीधा जाके उसके मुंह में लगता है। बट एनीवेज उसके बाद हमें रात का सीन दिखाया जाता है। काफका अपने घर तो आ चुका था, लेकिन अभी भी उसके नाक से वो स्मेल गायब नहीं हो रहा था, उसे वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा इरिटेट कर रहा था। लेकिन उसी तरफ टीवी में डिफेंस फोर्स का थर्ड डिवीजन के बारे में ही चर्चा चल रहा था और स्पेशली उनका जो लीडर था जिसका नाम था कैप्टन मीना आशिरो, और ये बेसिकली एक 27 साल की लड़की है और अब तक अपने लीडरशिप में ऐसे काफ़ी सारे काइजू ऑपरेशंस को सक्सेसफुली कंप्लीट किया है। इसने खुद ने ही काफ़ी सारे काइजूस को ख़त्म किया है। और काफका ये देखते ही अचानक से अपने बचपन के बारे में याद करता है, जहाँ पे वो एक लड़की के साथ खड़ा था और कहता है कि हम एक साथ मिलके काइजू को ख़त्म करके ही रहेंगे। और वो जो लड़की थी वो भी कहती है कि बिल्कुल। लेकिन तभी काफका एकदम से टीवी को बंद कर देता है और मन ही मन अपने आप से क्वेश्चन करता है कि मैं इस साइड में आया ही क्यों। और तभी उसका दिमाग मानो एकदम फटने सा लगता है और कहता है कि नहीं नहीं, ये सब के बारे में मत सोचो, ये जॉब है मेरे पास, इसीलिए मैं एक अच्छे घर में रह पा रहा हूँ, इसलिए मैं जो मर्जी वो खा पा रहा हूँ, मुझे तो थैंकफुल होना चाहिए। और फिर वो ऐसे ही सो जाता है। और फिर हमें अगले दिन सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे काफका फिर से अपने वर्क प्लेस के लिए निकल पड़ता है। लेकिन जैसे ही वो अपना वर्क प्लेस पहुंचता है, उसका जो कलीग था वो कहता है कि काफका यहाँ पर जल्दी से आओ, मैं तुम्हें इंट्रोड्यूस कराता हूँ एक नए मेंबर से, इसका नाम है इचिकावा और ये एक पार्ट टाइम स्टूडेंट है और अब से हमारे साथ ये काम करने वाला है और ये काफी ज्यादा डिटरमाइंड है डिफेंस फोर्सेस ज्वाइन करने के लिए। और तभी काफका का वो कलीग एकदम काफका के पास आ जाता है और कहता है कि इचिकावा तुम्हें पता नहीं होगा, लेकिन काफका भी काफी ज्यादा इंटरेस्टेड था डिफेंस फोर्सेस ज्वाइन करने के लिए, लेकिन फिर वो अपने सपने को जाने दिया और हमारे कंपनी को ज्वाइन कर लिया। काफका मनी मन कहता है कि ये डिसीजन मेरा लाइफ का सबसे बड़ा गलत डिसीजन था। लेकिन तभी जो इचिकावा था वो कहता है कि लेकिन क्यों आपने अपने डिसीजन को ऐसे ही गिव अप क्यों कर दिया। और ये सुनते ही जो काफका था वो एकदम सीरियस हो जाता है, लेकिन फिर एकदम हंसते हंसते कहता है कि देखो जब तुम बड़े होगे तब तुम्हें पता चलेगा, मैं उतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं था कुछ स्किलों में और वैसे भी ये जॉब उतना भी बुरा नहीं है। लेकिन तभी जो इचिकावा था वो कहता है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं बनूंगा, मैं अपने सपनों के ऊपर कभी भी गिव अप नहीं करूंगा। और ये कह के ही वो चेंज करने पहुंच जाता है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और वो सब लोग आज फिर से अपने वर्किंग स्पॉट पे पहुंच जाते हैं। और आज का इंटेस्टाइन को क्लीन करने का दायित्व था इचिकावा और फिर से काफका के ऊपर। काफका का तो मानो रोना ही निकल गया था, लेकिन जो वहाँ पे उनका सीनियर था वो कहता है कि काफका भले ही रोता है लेकिन वो काम काफ़ी अच्छा करता है। अगर वो सच्ची में ऑफिसर बन जाता तो फिर वो काफ़ी अच्छी तरीके से ही सर्व कर पाता डिफेंस फोर्सेज में। और ये सब इचिकावा सुन रहा था। और फिर सीन शिफ्ट होता और वो लोग कंटिन्यूसली काम किए ही जा रहे थे। और फिर हमें लंच का टाइम दिखाया जाता है जहाँ पे काफका और इचिकावा दोनों का ही हालत ख़राब था और दोनों ही कुछ नहीं खा पा रहे थे। अपना टिफिन के बारे में वो लोग सोच तक नहीं पा रहे थे। लेकिन तभी जो काफका था वो इचिकावा को एक मल्टीविटामिन देता है और कहता है कि इसे जल्दी से अपना नाक वाक बंद करके पी लो। इचिकावा बिल्कुल भी पीने को तैयार नहीं था, लेकिन काफका भी उसको छोड़ने नहीं वाला था। और फिर वो लोग फिर से काम पे लग जाते हैं और धीरे धीरे करके वो लोग पूरे इंटेस्टाइन को ही क्लीन कर देते हैं। और उसके बाद काफका का जितना भी कलीग्स थे वो लोग पहले ही अपने काम को कंप्लीट करके निकल जाता है। और फिर काफका अकेला ही पूरे चीज़ को थोड़ा सा एग्जामिन कर रहा था और तभी उसके पीछे इचिकावा आता है और इचिकावा आते ही काफका को thank you कहता है आज उसके पहले दिन में उसका सपोर्ट सिस्टम बनने के लिए। और ये सुन के काफका भी काफ़ी ज़्यादा ओवरवेल्म्ड होता है, लेकिन जाते जाते इचिकावा कहता है कि बट the way जो डिफेंस फोर्सेस रिक्रूटमेंट का एज लिमिट था उसको बढ़ा के अभी तैंतीस साल कर दिया गया है। जब आपने कहा कि आपने अपने सपनों को गिव अप कर दिया है तब आपके शकल पे एक सैडनेस दिख रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपको ये इन्फॉर्मेशन बता दूं। और ये कह के ही वो आगे बढ़ने लगता है। और तभी काफका कहता है कि Ichikawa thank you so much, मैंने जितना सोचा था तुम उतने भी बुरे नहीं हो। और ये सुन के इचिकावा कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन तो अभी एकदम से इचिकावा के पीछे एक काइजू आता है और उसको एकदम निकलने ही वाला था, लेकिन तभी काफका एकदम आता है और इचिकावा को वहां से बचा लेता है। जो काफका था वो एकदम इचिकावा को कहता है कि इचिकावा तुम भाग जाओ यहाँ से, तुम निकल जाओ यहाँ से, मैं तब तक इसको देख लूंगा, तुम जाके ही डिफेंस फोर्सेस को इन्फॉर्म करो। और ये सुन के इचिकावा पहले तो हेजिटेट करता है, लेकिन फिर वो वहां से चला जाता है। अब उस एरिया में सिर्फ वो काइजू और काफका था। जो काइजू था वो काफका के पीछे भागना चालू कर देता है। काफका के पास कोई ऑप्शन नहीं था, वो किसी भी हाल में इस काइजू का मुकाबला नहीं कर पाता, इसलिए वो भी भागना चालू कर देता है। वो भागता रहता अपना जान को बचा के, और वो दूर में एक बिल्डिंग के गेट को देखता है। उसे पता था कि अगर वो उस बिल्डिंग के गेट के अंदर घुस जाता है तो शायद वो काइजू उसको नहीं पकड़ पाएगा। और वो एकदम उस बिल्डिंग की तरफ भागता है और एकदम से उस गेट के अंदर घुस जाता है। जो काइजू था वो अपना हाथ भी डालता है, लेकिन वो काफका को नहीं पकड़ पाता। लेकिन काफका वहीं पे नहीं रुकता और वो एकदम भागता रहता है और जो उस बिल्डिंग का कांच का दरवाजा था उसको एकदम तोड़ के दूसरी तरफ बाहर निकल जाता है। और तभी सीन शिफ्ट होता है और हमें काफका के बचपन के बारे में दिखाया जाता है, जहाँ पे वो वही लड़की के पास जाता है और कहता है कि तो इन काइजू ने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया, तुम्हारा घर, मेरा घर, हमारा स्कूल, लिटरली अभी सब कुछ तबाह हो चुका है। जो लड़की थी वो काफ़ी ज़्यादा रो रही थी, उनका पूरा टाउन काइजू ने डिस्ट्रॉय कर दिया था। और ये देख के दोनों ही डिसाइड करते हैं कि वो दोनों फ्यूचर में डिफेंस फोर्सेस का ऑफिसर बनेंगे। और इसी के साथ जो काफका था वो एक बेट भी रख देता है कि चलो देखते हैं कि हम दोनों में से कौन सबसे ज़्यादा कूलेस्ट ऑफिसर बनने वाला है। और तभी सीन फिर से प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है जो काइजू था वो पूरे बिल्डिंग को ही तोड़ के फिर से काफका का पीछा करने लगता है। और इस बार काफका के पास बचने का कोई चारा नहीं था, काफका एक पोल लेता है और वो सोचता है कि मुझे जल्दी से इसके पैर में अटैक करना चाहिए, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कर पाता, जो काइजू था वो काफका के ऊपर एक वार करता है और काफका सीधा जाके एक कंक्रीट के स्लैब में जाके गिरता है। काफका का जो पैर था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका था और वो ढंग से मूव तक नहीं कर पा रहा था। और अगले ही मोमेंट जो काइजू था वो एकदम से अपना मुंह खोलता है और वो काफका को खाने ही वाला था, लेकिन तभी वहां पे इचिकावा आता है और वो आते ही काइजू के मुंह में कस के वार करता है। काफका इचिकावा को देख के काफी ज्यादा शॉक हो जाता है और कहता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो नालायक, मैंने तुम्हें कुछ और काम के लिए भेजा था। लेकिन तभी इचिकावा कहता है कि मैंने ऑलरेडी डिफेंस फोर्सेस को इन्फॉर्म कर दिया है और अगर आज मैं आपको इस हाल में छोड़ के अकेला ही भाग जाऊं तो मैं कभी भी एक प्राउड डिफेंस ऑफिसर नहीं बन सकता। और ये कह के ही वो एकदम से काफका को प्रोटेक्ट करने के लिए आगे बढ़ जाता है। लेकिन उसी तरफ जो काफका था उसको अपना वही दिन याद आता है जहाँ पे वो डिफेंस फोर्सेस के एग्जामिनेशन में रिजेक्ट हो चुका था और वो अपने आप से पूछता है कि क्या मैं इतना ज़्यादा यूजलेस हूँ, क्या मैं सच्ची में कुछ नहीं कर सकता। और फिर वो भी लड़ने के लिए तैयार होता है, लेकिन तभी जो काइजू था वो उन दोनों के ऊपर ही वार करना आता है। लेकिन तभी वहाँ पे एक टाइगर आता है जो कि आते ही उस काइजू के हाथ को काटता है और तभी कंटिन्यूअसली फायर होता है उस काइजू के ऊपर और पलक झपकते ही डिफेंस फोर्सेस उस काइजू को ख़त्म कर देता है। और इस बार भी जो ऑपरेशन था उसको लीड करने वाला और कोई नहीं बल्कि कैप्टन मीना थी। ये चीज़ काफका देख के काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज था, लेकिन काफका का हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब था, इसीलिए जो मीना थी वो कहती है कि जल्दी से इन दोनों को हॉस्पिटल में एडमिट करने का बंदोबस्त करो। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें हॉस्पिटल बेडरूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो काफका था वो अभी फिर से नॉर्मल कंडीशन में था और वो मन ही मन सोचता है कि जिसकी वजह से मेरा इतना ज़्यादा फट रहा था उसको ये डिफेंस फोर्सेस एक मिनटों में ख़त्म कर दिया। मीना काफ़ी ज़्यादा औसम है, वो उस जगह पहुंच चुकी है जहां मैं पहुंच नहीं पाया। और तभी पास के बेड से ही इचिकावा कहता है कि सीनियर, और ये सुनते काफका एकदम से डर जाता है। और तभी इचिकावा कहता है कि senior thank you so much कि आपने मेरा जान बचाया, अगर उस टाइम पे आपने मेरा जान नहीं बचाया होता और मुझे वहाँ से भागने को नहीं कहा होता तो शायद आज मैं यहाँ पे ज़िंदा नहीं रहता। आप सच्ची में काफ़ी ज़्यादा कूल हो, आपको तो डिफेंस फोर्सेस में ऑफिसर होना चाहिए था। और ये सुनते ही काफका काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो बचपन में किया हुआ अपना बेट को याद करता है और तभी कहता है कि इचिकावा तुम चिंता मत करो, मैं फिर से और एक बार ट्राई करूंगा डिफेंस फोर्सेस में ऑफिसर बनने के लिए। लेकिन तभी काफका नोटिस करता है कि उसके सामने ही एक अजीब सा काइजू था, जो काफका था उसको तो बिलीव ही नहीं होता। और तभी वो काइजू कहता है कि मुझे फाइनली वो मिल चुका है। और जैसे ही काफका एकदम चिल्लाता है वो काइजू एकदम से काफका के मुंह के अंदर घुस जाता है और अचानक से काफका के पूरे बॉडी में एक अलग ही रिएक्शन होने लगता है। इचिकावा काफका का जो चीख था उसको सुनकर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और वो एकदम उसके बेड में चेक करने जाता है, लेकिन तभी वो एकदम शॉक्ड हो जाता है क्योंकि वो वहाँ पे देखता है कि काफका खुद एक काइजू में बदल चुका है। काफका जैसे ही अपना शक्ल शीशे में देखता है वो खुद भी काफ़ी ज़्यादा डर जाता है।
लेकिन इनके साथ साथ गेट के बाहर से एक बूढ़ा पेशेंट इन दोनों को देख लेता है। एंड गेस what, वो डिफेंस फोर्स को कॉल कर देता है डायरेक्ट। और ये देख के इचिकावा कहता है कि काफका भाग जाओ तुम यहाँ से, भाग जाओ। और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। लेकिन पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें मीना को दिखाया जाता है जो कि शावर कर रही थी और अपने बचपन के बारे में सोचती है। एंड गेस what, बचपन में हम काफका के साथ जो लड़की को देख रहे थे वो और कोई नहीं बल्कि मीना ही थी। वो दोनों ही एक दूसरे को बचपन से जानते थे और दोनों ही डिफेंस फोर्सेज में ऑफिसर बनना चाहते थे। काफका और मीना बचपन में काइजू को कैसे रोके उसका प्लान बना रहे थे। और काफका मीना से प्रॉमिस करता है कि वो हमेशा उसके साथ ही रहेगा। लेकिन तभी मीना कहती है कि तुमने मेरे को प्रॉमिस किया था कि तुम मेरे साथ रहोगे। हाँ, झूठे कही के। लेकिन तभी मीना को एक फ़ोन रिसीव होता है और वो एक कंप्लेन था कि हॉस्पिटल में एक काइजू नोटिस किया गया है। और ये सुनते ही मीना कहती है कि मैं जल्दी से अपना फोर्स वहाँ पर भेजती हूँ। और इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म होता है। बताओ फील आया ना ये एपिसोड देख के? थोड़ा बहुत चेनसॉ मैन का भी फील है। गाइस ये एनिमे काफ़ी क्रेजी होने वाला है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि सबसे पहले एपिसोड आपको मिल जाए। तो चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले एपिसोड में।